IVTV, देखता है इंडिया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं IVTV और मैं हूं श्रद्धा। niti aayog के हालिया रिपोर्ट में बिहार फिसड्डी साबित हो गया है। इसके साथ ही नए सिरे से बिहार को विशेष दर्जा देने को लेकर सियासत शुरू हो गई है। जनता दल यूनाइटेड ने एक बार फिर से राज-, राज्य को विशेष दर्जा देने को लेकर मांग अपनी दोहरा दी है। पार्टी के वरिष्ठ नेता k c tyagi ने कहा है कि जल्द से जल्द राज्य को विशेष दर्जा देने की आवश्यकता है। JDU के राष्ट्रीय महासचिव ने niti aayog की रिपोर्ट में बिहार के पिछड़े होने पर सवाल किए जाने पर कहा कि बिहार की स्थिति पहले से बहुत खराब थी। झारखंड का बंटवारा होने के बाद स्थिति और बिगड़ गई और बिना विशेष दर्जे के इसमें अब कोई सुधार नहीं हो सकता है। k c tyagi ने कहा कि उन्होंने कई फोरम पर इस बात को पहले भी रखा है। उनकी पार्टी ने कभी भी स्पेशल स्टेटस की मांग को नहीं छोड़ा और आज बिहार में जो कुछ बदलाव हुआ है वह मुख्यमंत्री nitish kumar की देन है। k c tyagi के मुताबिक अगर बिहार को विशेष दर्जा मिल गया होता तो आज बिहार की हालत दूसरी होती। niti aayog की रिपोर्ट में बिहार का प्रदर्शन कैसा होता यह वक्त तय कर देता। JDU नेता के मुताबिक राज्य सरकार की अपनी सीमाएं होती है। बिहार जैसे राज्य के लिए संसाधनों की कमी है, लेकिन इसके बावजूद nitish kumar ने बिहार में बहुत काम किया है। nitish kumar की सरकार ने अपने बूते बिहार को जीडीपी में आगे रखा है, लेकिन झारखंड बंटवारे के बाद उद्योग धंधे, थर्मल पावर प्रोजेक्ट और खनिज संपादक झारखंड में चले गए और इसका खामियाजा बिहार को भुगतना पड़ा। niti aayog की रिपोर्ट आने के बाद हर कोई बिहार की आलोचना कर रहा है। ऐसे में आने वाला वक्त ही बताएगा कि बिहार को विशेष दर्जा दिया जाता है या नहीं। देश और दुनिया के तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहें IVTV.